दोस्तो आज गुल्ली बुल्ली और सौन अपने गाउं जड्डू चाचे का घर जा रहे हैं सौन बोलता बुल्ली जल्दी से तयार होकर बाहर निकलो तुम्हें तयार होने में इतना देर क्यों लग रही है गुल्ली बोलता बुल्ली तुम कितना में तयार हो जाओ लेकिन त गुली के बाद सुनकर सौन हसने लगता है। सौन बोलता हा गुली तुम मिल्कूर सही बोल रहे हो। गुली तुम मुझे चंबलपूर का डगयत लगता है। और तभी बुली बाहर आ जाता है। तुम खुद देखो, यह देखो, है मुझसे कोई स्मार्ट, बताओ, नहीं तुम खुद देखो ना, फैसला तुम करो, कि मैं इस दुन्या का सबसे हैंसम बंदा हूँ या नहीं हूँ, यह देखो सौन बोलता अपना मों बंद रखो, कवगा कितना भी सजली, लेकिन मों कबूतर नहीं बन सकता, अब जल्दी चलो, वरना हमें लेट हो जाएगी, अभी रुको, मेरा सबसे इंपोर्णन चीज तो घर के अंदर ही छूट गया, अभी मैं लेकर आता हूँ, और फिर बुली घर के अंदर चला जाता है, गुली सौन से बोलता है, कहीं बुली हमारे लिए बोतले लाने तो नहीं गया, काफी दिन हो गई पिये हुए, सौन बोलता अगर बुली अंदर से बोतले लाएगा, तब तो बहुत ही मजा जाएगा गुली, और कुछ बोतले तो मैं जंडू चाच तो आज तक देखाई नहीं है तभी गुली घर से बाहर आ जाता है हालो गाइस मैं कैसी लग रही हूँ मेरा पर्स घर में छूट गया था सौन बोलता अब यह कभी लड़कियों जैसे हरकत नहीं करेगा गुली बोलता पर हम लोग जलू चल्ड़ाउ जाएंगे कैसे जीप में पेट्रॉल 12 मतलो गुली मुझे पता है कि जीप में पेट्रॉल नहीं है इसेलिए मैंने पहले ही ऑनलाइन बस बुक कर दिया था और वह बस थोड़ी ही दिर में आती ही होगी और तभी वो बस वहाँ पर आ जाती है गुली बोलता है वा सौन तुमने तो काफी अच्छा बस बुक किया है तुम्हारा तो काफी खर्चा हो गया होगा सौन बोलता है खर्चे की टेंसम तुम मतलो गुली क्योंकि पैसे मैंने तुम्हारे पर्च से निकाला है ये सुन कर तो गुली का मुँही लटक जाता है गुली बोलता अब तुम लोग मुझ पर हसना बंद करो और अब जल्दी चलो वरना जन्डो चला गाउं चाने में काफी नेट हो जाएगी और फिर सारे लोग बस में जाकर बैट जाते है गुली ड्रेवर से बोलता है बस में काफी जोगा गर्मी लग रही है इसलिए जल्दी से बस का इसी चालू करो वरना तुम यहां से जिन्दा बचकर नहीं जा पाओगे सौन बोलता भाईया जल्दी से बस का इसी चालू कर दो वरना इसका दिमाग खराब है या आपको मारने लगेगा बस का ड्रेवर बोलता है लगता है कि तुम लोग मुझे हलके में ले रहे हो बचपन में मुझे सारे लोग पपू बदमास के नाम से जाना करते थे बुल्ली बोलता है ये नाम तो मुझे दूद बेचने वाला जैसा लग रहा है बस का ड्रेवर बोलता है जब भी कोई बच्चा रात में नहीं सोता तो उसकी माँ बोलती है सो जाओ वरना पपू बदमास हा जाएगा गुल्ली बोलता है ये बस का ड्रेवर मुझे काफी कातर माक आजमी लग रहा है हमारी चूप रहने में ही हमारी भलाई है और फिर बस का ड्रेवर बस को आगे बढ़ा देता है सोन बोलता है मैंने सुना है कि जिस गाउं में जन्डू चाचा रहते हैं वो गाउं काफी ज़ता विराना है और उस गाउं में अजीबो गरीब घटना है होती रहती है गुल्ली बोलता है नहीं सोन ये सब बस लोगों की बनाई हुई बाते हैं बस का ड्रैवर बोलता है ये या बोल रहा है ये driver जन्डु चाचा भी उसी गाउं में रहते हैं और वो तो हमसे हमेशा phone पे बाते भी करते रहते हैं बसका driver बोलता यह हो ही नहीं सकता क्यूंकि जिस गाउं में तुम लोग जा रहे हो उस गाउं के सारे लोग मारे जा चुके हैं और मैं नहीं चाहता कि त पर आज सुवा ही जन्दू चाचा से बात हुई है बस का ड्रैवर बोलता है ये हो ही नहीं सकता उस गाउं के सारे लोग मारे जा चुके हैं बुली बोलता है पर पहले भी हम लोग वहाँ पर जा चुके हैं तब तो ऐसा हमने नहीं सुना था बस का ड्रैवर बोलता है उस गा अत्माएं गाउं के सारे लोगों को मार चुके हैं। ड्रैवर की बात सुनकर खुली बुली सौन की साथ से थमची जाती है। ड्रैवर बोलता है और हम लोग फोड़ी देर में उस गाउं के पास पहुचने वाले हैं। सौन बोलता है तुम लोग इस बस ड्रैवर की बात पर यकिन मत करो ये बस हमें डराना चाहता है क्योंकि मैंने इसे किराया कम दिया था। और अब मैं तुम्हें एक कूटी कोडी भी नहीं देने वाला। अपना सड़ा हुआ मूह लेकर यहां से निकलो। सौन की बात सूनकर बस ड्रैवर हसने लगता है। गुली बोलता अभी भी अपने ड्रावनी हसी से हमें डराना चाहता है। अभी मैं इसे बताता हूँ। और फिर गुली बस ड्रैवर के पास जाकर घूसों की बरसात कर देता है। गुली बोलता अब चलो बुली और सौन अब हमें यहां से प और जंडू चाचा हमें देखकर काफी फूस होंगे चलो आवमें जल्दी से जंडू चाचा घर चलना चाहिए और फिर सारे लोग आगे बढ़ जाते हैं लेकिन सायद गुली बुली सोन को पता नहीं है कि ड्रैवर बिल्कुल सच बोल रहा था तभी जंगल में भेडिये के चिलानी के वाँ जाने लगती है गुली बोलता है कहीं हम पर भेडिया हमला ना कर दे बुली बोलता है गुली तुम इसकी चिंता मत करो मैंने बचपन में बहुत सारे भेडियों को मारा है बहुरी खौकार भेडिया है बहुरी को डरता देख गुली और सौन हसने लगते हैं सौन बोलता क्या हłeँ बुली अभी तुम बूल रहे थे कि मैंने बच्मने महुचर भेडिय će और तुम तो भेडिया का नाम सुन पर ही डर गए गुल्ली बोलता है मैं तो बस मजाक कर रहा था तुम तो सिरियस ही हो गए गुल्ली बोलता है तुम लोग सांत हो जाओ इस जंगल में आखिर का ट्रेन के बाज कहा से आ रही है सौन बोलता हाँ ट्रेन के बास तो आ रही है पर इस गाउं में ट्रेन तो चलता ही नहीं है और बस ड्रेवर तो ये भी बोल रहा था कि जो पहले ट्रेन चलता था उसका तो एक्षिडेंट हो चुका था और तब से इस गाउं में railway station बंद है ये तिनों बात करते करते जंडू चाचा के घर पर पहुँच जाते हैं जंडू चाचा तो अराम से घर के बाहर लेटे हुए हैं सौन बोलता है जंडू चाचा हम लोग आ गए जंडू चाचा उठकर बैठ जाते हैं गुली बोलता है किया हुए जंडू चाचा आप कुछ बोल क्यों नहीं रहे हैं जंडू चाचा बोलते हैं तुम लोग सो जाओ राच काफी जादा हो रही है ये वक्त बात करने का नहीं है चलो घर के अंदर गुली बुली सोन घर के अंदर चले जाते हैं पर गुली बुली स कि और फिर से ट्रेन के वाज आने लगती है材 bomb के लुटा ये वाद सोशायलिस्ट घर के बाहर से आ रही है अब ही मैं बाहर जाकर देखता हूं और फिर सोण वहां से उठता हैँ और घर के बाहर चला जाता है तो दोस्तो आखिर कर क्या हुए सोन का क्या चुचु चारली ट्रेन सोन को मार डालेगा या फिर बुली बुली सोन को बचाएंगे ये सब रुन जानेंगे इस वीडियो के पार टू में अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिये और चैनल पर नए है तो चैनल को सबस्क्राइब बना मत बूलिएगा और ये है कुछ साउट आउट जिन्मारे पिछले वीडियो में कमेंट किया था अगर आप भी चाहते हैं कि मैं कुछ साउट आउट दू तो इस वीडियो की मेंचे कच्छा सा कमेंट जुरूर कर दे तब तक के लिए बाई बाई